इनके लबे रंगी की निच्छाबें थी के जिसने मारना होता होगा जैसा कि ना गेम के टाइटल से हो सकता है पबजी के रिप्लेसमेंट में आया हो शाय अदेसा हो सकता है लेकिन मुझे इसका आइडिया नहीं है यूगे इस ते किसम का गेम में पहरी बार सुनाए गेम किसी भी तरीके का हो या खेल पूद किसी भी किसम की हो तमाम की तमाम वो लहव में शामिले यानि वक्त की बरबा अपने बार बार उलमा से सुने भी होंगे उनके सिवाव तमाम वो चीजे जो वक्त को बरबाद करें दूसरे फराइज से बंदे को रोकें वो सब गेम खेलना ही मना है यानि एक अंडिस्टूड सी बात है गेम के तालुक से कि अगर कोई बंदा गेम खेलता है खासतोर से अंड्रोइड में खेले जाने वाले ये पब जी या दूसरे किसम के जो गेम होते ना ये बनिस्बत उसके जादा खतरनाक हैं जो प्लेगराउंड में खेले जाएं मसला नहीं है कि चलो कोई एक्सरसाइज की तोर पर बंदा फुटबॉल वगेरा खेलता है कुछ वक्त के ये और उसके अंदर सितर का खियाल रखता है साथ में ये कि उसके नमादों खगेर का कोई मस्ला नहीं होता और ये मुदद भी कम होती है और इसकी हमेशगी नहीं होती है तो पर इसमें भी कुई क breed वाली बात नहीं है को लमा इसमें विजाए दी सورत ब्यान कर देंगे ले अगर रात में लोग जो मोबाइल चलाते हैं सोने से पहले तो उनके फिर नींद की शिकायत अक्सर रहती है उनको नींद नहीं आती है यानि इस टेम सोने का वक्त होता है ना कि पुदरती तोर से जिसम के अंदर नींद तारी हो रही होती है और ऐसे वक्त में अगर कोई अपने मैसूस क्या होगा कभी ऐसा होता है कि जब आप सोने कोशिश करते हैं अगर नहीं सोते तो उसके बाद आप सोने की लाग कोशिश करें आपको दो दो घंटे बिस्तर पर करवट इदर से उधर लेते हो बदलते हुए वक्त निकल जाएगा लेकिन आपको नींद नही आती है तो मुबाइल के अंदर गेम खेलने के तो नुकसान वैसे ही है कि आदमी वक्त को बरबाद ही करता है तो यह तो वैसे भी जाइज नहीं है अच्छा आवाज का वोलिम थोड़ा कम है कि अवाज कमा रही है आपको अब सही आ रही है कि तोड़ा जादा चिलाना पड़ेगा सुबह सुबह का टाइम है अब छट पर अवास तो अच्छे आते लेकिन छट पर अभी हवा भी चल रही है चिड़ियां भी होंगी और शोवर गुल भी रहता है अभी ठीक आ रही है नहीं आ रही है चिल्ला चिल्ला के बात करनी पड़ेगी तो मारे स्पीकर खराब है जब के मुबाइल होगे गेम की बात चल रही थी बुलवा दिया तो फिर उसके अंदर गया है वक्त की बरबादी भे होती है अठिया काथ आप जब करके कम लोगान गालते हैं इंकर था जो जो पत उख्वीक नहीं मिलती नेक काम की आप खुद इमेजन करें कि कोई बंदा काम वगेरे से फिरी होकर रात में एक अद गंटे जो है वो पबजी खेल रहा है वो उसके बदले में कोई दूसरा काम भी कर सकता है लेकिन उसको ये तौफीक नहीं दी जा रही कि वो कोई जिक्र करें दूरूदे पाक पड़े अगर के अंदर बैट कर पूरा टाइम निकाल देगा दो दो घंटे तक लेकिन वो इशा की नमाज जो है पंद्रा मिनट में नहीं पड़ सकता तो ऐसे लोगों की बदनसीबी महरूमी भी है जो गेम खेलते हैं कि एक तो अल्लह रसुल के जिक्र से भी लोग दूर रहते हैं और दिर्वाकर इनको अपनी बदनसीबी पर सोचने भी चाहिए कि अल्लह ताला ने इनको इबादत की जिक्र करने की तौफीग भी नहीं दी तो इन लोगों से तौफीग जो है वो लहव में मुबतिला होने की विजए से छीन ली जाती है कि ये खेल कूद में इतने मुबतिल अब ही है यह का इग सोचने पर फज़र का पढ़ने को नहीं वो नहीं तो हर वो काम जो बंदे को रात को जगाए और उस जगनेसे फज़र की नमाज उसकी कज़ा हो जाए यह जाइस नहीं नहीं 據िसम से गैम कहलना विए बरबादी है नजाइज काम है गुना का काम है जो भी कर सकते हैं। तो आप अक्सर यह वह को ढ़िसे लोगों को जो गिंग वर्याग्र मुथिला होते हैं वो ऐसे ही उते हैं यह पूछ नाजायज नाजायज वाले इन लोगों के लिए सवाल करना मेरे साफसे तो कोई अकल मंदी नहीं है क्योंकि ये वैसे भी बहुत सारे नाजाइज काम करना होते हैं नमाजे वगएरा कजा करना या फिस्क के अंदर मुटिला रहना या आम सी इनकी बात होती है और जो शक्स नमाजी होगा या इलम दीन में अपना वक्त देता होगा तो जायरे कि फिर वो इस किसम के जो है गेम वगएरा के अंदर शामिल नहीं होगा तो गेम कोई सा भी हो वो नाजाइज है अब बहुत सारे लोग क्रिकेट वगएरा के ओपर करते हैं जाईज है नजाईज है जाईज है फिलाल मैं उसकी बहास नहीं कर रहा लेकिन android गेम से जो है वो बचना चाहिए फोन में हो भी तो इसको डिलीट कर देना चाहिए और जो यह वक्त है ना यह यह आधर कि तरफ से या यह एक ऐसी नियमत नहमत है बन्दे को जो वक्त है कि किय से पहले मिला है तो इसको आप अप अपने घर में बैट कर तीस मिनिट के लिए फिरी है यानी सोने से पहले उसी तीस मिनिट में आप इमेजनेशन करें कि कोई शक्स ऐसा होगा कि जिसके घर का बंदा कोई बीमार हो तो वो अस्पताल में दूड़ा भागा दूड़ी कर रहा होगा हस्पतालों के चक्कर लगा रहा होगा तो वो कितनी बड़ी है आजमाईश में लेकिन आप उस वक्त में फ्री हैं आपको एसी कोई और शेजमाईश नहीं इसी तरह के से अगर कोई शक्स ऐसा होगा कि जिसके इहर में नितिकाल हो चुगा तो वो बंदा इस वक्त फ प्रिकार हो रहे होंगे जिन्दगी और मौत के बीच में लटके होंगे तो आप यह इमेजिन करेंगे जिस वक्त आप फ्री बैठे हैं अल्ह ताला का शुक्र अदा करेंगे यह इसी नेमत है कि आप इस वक्त किसी भी आजमाईश में नहीं है और इस वक्त दुनिया में तेरे शुक्र से बिलकुल खाली हूं तो क्या करना चाहिए फिर शुक्र के लिए बंदे को जिकर करना चाहिए और दिन में सो बार दो सो बार अस्ताफार पढ़ना यह दुरूद गलमा पढ़ना यह बहुत बड़ी चीज नहीं है इसको बंदा बहुत एजली कर सकता है यह इनी फजर के बाद अगर रोड़ पर कोई टहलते वे भी निकल जाए तो वहां पर भी जो है वो दुरूद पाक या अस्तखफार की कसरत रेगुलर कर सकता और पाबंदी भी हो जाएगी अगर जो वो सो ही बार पढ़े और अल्ला तबारक बतालों को वो अमल ज्यादा पस फरागत वाला वक्त है इन बंदों का गेम खिलने वालों को यह उसमें चला जाता है यह फ्री बेट कर जिकर भी नहीं कर सकते कुछ भी नहीं कर सकते तो उस फ्री काम को यह गुना के काम में लगाते हैं गेम खेल कर अगर उस वक्त बंदा कुछ नहीं भी करेगा खाली बे में फिक्र करें और वो फिर इसी तरह खेल कूद वाले सामान में मुप्तिला रहता है